हेलो parents, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। आगे सब लोगों का फाइनल्स आने वाला है। बच्चे इंग्लिश में तो सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन हिंदी में दिक्कत होती है। जैसे कि मैं, मेरा दो वीडियो आप लोगों ने बहुत सराहना दिया, इसलिए बहुत बहुत सारा धन्यवाद। तो मैं और एक हिंदी का चैप्टर लेके आई हूँ, जो कि है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो आज हम देखेंगे जब बहुत सारे शब्दों को लेकर एक वाक्य बनता है, वो वाक्य के बीच बहुत सारे जो शब्द हैं उसको हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं। हाँ, बच्चों को हम ऐसे ही सिखाएंगे, शॉर्ट में उसको हम क्या बोल सकते हैं। तो अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। शुरू करते हैं आज का वीडियो। जैसे कि मैंने कहा कि अनेक शब्द के लिए एक शब्द, यहाँ पे देखिए, नीचे दिए गए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखिए। क्या लिखा है? मछली जल में रहने वाली जीव है। तो जल में रहने वाली जीव, अगर हम बच्चों को बोलेंगे इसको एक शब्द में बोलिए तो मछली बोलेंगे वो, लेकिन जल में बहुत सारे जीव रहते हैं तो मछली उसका अनेक शब्द के लिए एक शब्द नहीं हो सकता। तो उसको हम क्या बोलेंगे? जलचर। यहाँ पे देखिए, बाघ मांस खाने वाला पशु है। तो इसको अगर मांस खाने वाला, मांस खाने वाले को क्या बोलते हैं, बच्चों को पूछेंगे तो मांस खाने वाला को बोलते हैं मांसाहारी। तो यहाँ पे देखिए, पक्षी आकाश में उड़ने वाली जीव है। तो आकाश में उड़ने वाली, आकाश में उड़ने वाले या वाली को बोलते हैं खग। खरगोश शाकाहारी जानवर है। यहाँ पे शाकाहारी लिख दिया गया है। जो वेजिटेबल्स या घास फूस में बचते हैं उनको बोलते हैं हम शाकाहारी। ठीक है, तो देखिए ऊपर दिए गए वाक्यों से यह स्पष्ट हो गया कि अनेक शब्द के लिए एक भाषा को सरल और प्रभावशाली बनाता है। ऐसे शब्द जो अनेक शब्दों में के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उनको बोलते हैं हम अनेक शब्द के लिए एक शब्द। अभिव्यक्ति अनेक शब्द उसके एक शब्द। जो पत्र बांटते हैं या बांटता है उसको बोलते हैं हम डाकिया। जो इलाज करता है तो उसको बोलते हैं हम डॉक्टर। वो इलाज करते हैं, मेडिसिन्स देते हैं। इलाज मतलब कोई भी रोग हो उसका इलाज करते हैं।
जो कभी ना भरे उसको बोलते हैं अभर, पर यहाँ पे गलती हुआ है। जो कभी ना मरे उसको बोलते हैं हम अमर, ठीक है? जैसे कि कविता लिखने वाला, कविता लिखने वाला, उसको हम क्या बोलेंगे? कवि। जो ईश्वर को मानता है, जो ईश्वर को मानते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? आस्तिक। जो ईश्वर को नहीं मानते हैं उसको एक शब्द में क्या बोलेंगे? नास्तिक। जो परीक्षा में पास ना हो, परीक्षा में पास होना को बोलते हैं उत्तीर्ण, तो जो परीक्षा में पास ना हो उसको बोलेंगे हम अनुत्तीर्ण। जो सब कुछ जानता हो, जिसको सब कुछ मालूम हो, वो है सर्वज्ञ। तो ईश्वर को सब कुछ मालूम है, तो इसीलिए ईश्वर सर्वज्ञ है। जो मांस खाता हो, जैसे कि मैंने बोला था पहले, बाघ मांस खाता है, तो वो कौन कौन है? मांस खाता हो के लिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है मांसाहारी। जो मीठा बोलता हो उसको बोलते हैं बोलना। बोलने के लिए हम भाषा का प्रयोग करते हैं। जो मीठा बोलता हो उसको मृदुभाषी बोलते हैं। शिक्षा देने वाला, जो हमको शिक्षा देते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? शिक्षक। जो अगर लेडीज़ हो तो उनको हम क्या बोलते हैं? शिक्षयित्री। जो न्याय करता हो, जो न्याय करते हैं वो क्या क्या बोलते हैं उनको? न्यायाधीश। सुनने वाला, जो सुनते हैं हमारे बात, उनको हम क्या बोलेंगे? श्रोता। जो दूसरे देश में रहते हैं, यहाँ पे क्या लिखा है? दूसरे देश का, तो वो दूसरे देश को बिलोंग करते हैं, तो उनको हम बोलेंगे विदेशी। जो साग सब्जी खाता हो, जैसे कि खरगोश, यस, शाकाहारी है। जो अधिक बोलता हो, जो जितना बोलना चाहिए उससे भी ज़्यादा बोलते हैं, उसको क्या बोलेंगे हम? बाचाल। जो गांव में रहता हो, गांव में रहने, गांव गांव मतलब उसका पर्यायवाची शब्द और क्या है? ग्राम। तो गांव में रहते हैं तो उनको बोलेंगे हम ग्रामीण। प्रत्येक सप्ताह होने वाला, तो प्रत्येक सप्ताह में जो काम होता है उसको उसको हम बोलेंगे साप्ताहिक। मन को हर लेने वाला, मन को हर लेने वाला को बोलेंगे मनोहर।
यहाँ पे देखिए मैंने और भी कुछ कलेक्ट किए हैं आप लोगों के लिए। इससे भी ज़्यादा चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो मैं और भी एक आपके लिए पीडीएफ बना के इसी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूँगी, ठीक है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जिसके पास कुछ भी ना हो, मतलब कि उसके पास कुछ भी नहीं है, तो उनको हम क्या बोलेंगे? अकिंचन। जिसके पास कुछ भी ना हो उसको बोलेंगे हम अकिंचन। किसी पद का उम्मीदवार, जो किसी पद के लिए उम्मीदवार होते हैं तो उनको क्या बोलते हैं हम? प्रत्याशी। कम खर्च करने वाला, जो कम खर्च करते हैं, ज़्यादा खर्च नहीं करते हैं, उनको क्या बोलते हैं? मितव्ययी। कम बोलने वाला, मैंने पहले ही बोला था, कम बोलने वाला को हम क्या बोलते हैं? मितभाषी। और ज़्यादा बोलने वालों को क्या बोलते हैं? बाचाल। कम अकल वाला, कम अकल वाले को क्या बोलते हैं? अकल मतलब बुद्धि, तो कम है उसके पास, सो कम का पर्यायवाची अल्प होता है, तो अल्प बुद्धि। कल्पना से परे हो, मतलब आपकी कम कल्पना से कुछ भी चीज़ें जो कि ज़्यादा है, परे हो, तो कल्पनातीत। किसी की हंसी उड़ाना, कोई आपका मजाक उड़ा रहा है तो उसको हम बोलते हैं, कोई आपका हंसी उड़ा रहा है तो उसको क्या बोलेंगे? उपहास। विद्यालय में पढ़ने वाला, तो विद्यालय में पढ़ने वाले को क्या बोलते हैं? विद्यार्थी। डाक बांटने वाला, ये तो आप सबको मालूम है, डाक बांटने वाला, जो पत्र बांटते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? डाकिया। अपने देश का, मैंने पहले ही बोला, स्वदेशी। गांव में रहने वाला, उनको क्या बोलते हैं? ग्रामीण। वर्ष में एक बार, सप्ताह, प्रत्येक सप्ताह होने वाला को क्या बोले हमने? साप्ताहिक। और वर्ष में एक बार को हम क्या बोलेंगे? वार्षिक। दूसरे देश का ये मैंने पहले ही बता दिया है, विदेशी। आपके साथ जो पढ़ता है, मेरे साथ पढ़ने वाला, मतलब कि मेरे सहपाठी, सहपाठी का नाम ये है, आप इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। नीचे दिए गए वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए। मुझे मालूम है आप लोग ज़रूर कर पाएंगे क्योंकि मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है वीडियो में। अगर याद ना हो तो पॉज कीजिए, पीछे जाइए और इसका उत्तर आपको मिल जाए। कोष्टक में दिए गए शब्दों में से सही शब्द छांट कर खाली स्थान भरो। यहाँ पे देखिए कोष्टक जो कि ब्रैकेट में लिखा गया है, तो इसमें से कौन सा सही है आपको चुन के लिखना है।
ठीक है? तो आशा करती हूँ आपको आज का ये हिंदी का व्याकरण वीडियो बहुत पसंद आया होगा और आपके लिए वो हेल्पफुल भी रहा होगा। तो आगे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिए। Thank you.